तो हमने स्टार्ट किया था B pharmacy third semester pharmaceutical engineering में यूनिट नंबर टू evaporation. Evaporation के लास्ट लेक्चर में हमने देखा था objective, application, factor influencing evaporation और evaporation जो है वो डिफरेंस कैसे शो करता है बाकी हीट प्रोसेसेस से। तो ये लास्ट लेक्चर था, जिसने ये लेक्चर नहीं देखा वो देख लीजिए क्योंकि ये बेसिक लेक्चर था। आज के इस लेक्चर में हम देखने वाले हैं सारे principal construction, steam jacketed, horizontal, climbing flame, forced circulation, multiple effect evaporator, साथ ही साथ इसकी Economy. तो लेक्चर को ध्यान से सुनना, डायग्राम आपको समझना है। अगर एक बार आपने कंसेप्ट समझ लिया फिर तो सारे इक्विपमेंट, सारी कंस्ट्रक्शन काफी इजी है। तो चलिए लेक्चर को स्टार्ट करते हैं, लेक्चर को अच्छे से समझना।
अगर आपको और लेक्चर देखने हैं तो मैंने प्लेलिस्ट की लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, और अगर आपको नोट्स डाउनलोड करने हैं पीडीएफ फॉर्मेट में तो आप टेलीग्राम से जुड़िए, वहां पर मैंने आपको व्हाट्सएप के बारे में बता रखा है, व्हाट्सएप ग्रुप के बारे में। आप व्हाट्सएप ग्रुप फीचर से जुड़िए और वहां से आप नोट्स को डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलो शुरू करते हैं आज का लेक्चर।
तो सबसे फर्स्ट आपको दे रखा है steam jacketed kettle, और steam jacketed kettle में होता क्या है वो आपको समझना है। देखो, जो भी आप इक्विपमेंट पढ़ोगे, जो भी आप मशीन पढ़ोगे, वहां पर आपको सबसे पहले उसका प्रिंसिपल समझना है कि इसका प्रिंसिपल क्या है, फिर उसकी कंस्ट्रक्शन कि ये बना कैसे है, फिर उसकी वर्किंग कि ये काम कैसे करता है, फिर उसके एडवांटेज मतलब उसके फायदे और उसके डिसएडवांटेज मतलब उसके नुकसान। तो यही सब आपको देखना है। सबसे पहले आपको देखना है कि इसका प्रिंसिपल क्या है, ये बना कैसे हुआ है, इसकी कंस्ट्रक्शन क्या है, इसकी वर्किंग क्या है। फिर आपको देखना है इसके एडवांटेज, एडवांटेज को हम बोलते हैं मेरिट्स, और फिर आपको देखना है डिसएडवांटेज, डिसएडवांटेज को हम बोलते हैं डीमेरिट्स। ओके, तो सबसे पहला है steam jacketed kettle, और यहां पर मैं आपको समझाने वाला हूं इस डायग्राम से steam jacketed kettle को, तो ध्यान से समझिएगा। सबसे पहले आपने क्या करना है, evaporation का मतलब आपको पता है। evaporation का मतलब होता है कि लिक्विड जो है गैस में बदल रहा है, और लिक्विड जो है गैस में कैसे बदलता है, लिक्विड हीट को एब्जॉर्ब करता है, और जैसे ही हीट को एब्जॉर्ब करता है लिक्विड, ये लिक्विड कन्वर्ट हो जाता है गैस में। गैस का मतलब इस तरह से वेपर बन जाती है, और इसी को हम evaporation कहते हैं। तो यहां पर हमने सबसे पहले स्टीम को इनलेट किया। स्टीम का मतलब, एक स्टीम तो आप जानते ही हो, बहुत गर्म भाप एक तरह से हम बोल सकते हैं, काफी गर्म होती है। तो स्टीम को हमने यहां से डाला, तो यहां से हमने स्टीम को पास कराया इस तरह से।
ठीक है, ये स्टीम को हमने इन कराया, गरम गरम एकदम लावा टाइप स्टीम, और यहाँ से स्टीम को आउट करा रहे हैं। आउट क्यों करा रहे हैं अभी बताऊंगा। तो यहाँ से इन कराना है स्टीम को और यहाँ से आउट कराना है, और यहाँ पे आपने आपका सॉल्वेंट रख दिया, आपका लिक्विड रख दिया। ठीक है, तो यहाँ पर मैं आपको कलर से बताता हूँ। यहाँ पर आपने आपका लिक्विड रख दिया, जो ब्लू कलर से लिक्विड मैंने बनाया, और यहाँ से आपने स्टीम को अंदर पास करा दिया इस तरह से। अब होगा क्या, स्टीम क्या करेगा, यहाँ से इस लिक्विड को गर्म करेगा, और जैसे ही ये लिक्विड गर्म होगा, यहाँ से थोड़ी देर बाद इस लिक्विड में से वेपर बनना शुरू हो जाएगी इस तरह से। तो इस तरह से काम होता है। हमने क्या करा, स्टीम को इनलेट किया, ये गरम गरम स्टीम जब अंदर गई तो इसने कंटेनर में जो लिक्विड था उसको गर्म किया और थोड़ी देर बाद उसकी भाप बननी स्टार्ट हो गई, उसकी वेपर्स बननी स्टार्ट हो गई। आप देख सकते हैं ये रही। ठीक है, अब होता क्या है, ध्यान से सुनना। जैसे ही आपने यहाँ से स्टीम को इनलेट किया तो जैसे ही स्टीम जो है अंदर आई तो उसने क्या करा, इसको गर्म करना स्टार्ट किया, कंटेनर को, इसके अंदर के लिक्विड को गर्म करना स्टार्ट किया और यहाँ से वेपर बनाना स्टार्ट किया। तो यहाँ पे क्या हुआ, स्टीम ने गर्म करना स्टार्ट किया लिक्विड को। तो जब स्टीम लिक्विड को गर्म करेगी तो हो सकता है कुछ स्टीम ये करते हुए ठंडी भी हो जाए, क्योंकि अगर आप ज्यादा ठंडा पानी डालोगे तो गर्म पानी ठंडे में बदल जाता है। तो स्टीम का काम क्या होता है कि वो पानी को गर्म करके भाप बना के उड़ा दे, और इसी दौरान क्या होता है, ये स्टीम ठंडी पड़ने लग जाती है। तो जो स्टीम ठंडी पड़ने लग जाती है वो आगे बढ़ते निकलती जाती है। तो हमने यहाँ पे क्या करना है, स्टीम को डालते हुए निकालते जाना है, क्योंकि ये जो स्टीम है ये कंटेनर को गर्म करेगी और खुद ठंडी होगी और आगे बढ़ती जाएगी और निकलती जाएगी। स्टीम डाले जाओ, कंटेनर को गर्म करते जाओ, उसके अंदर के लिक्विड को गर्म करते जाओ, उसकी वेपर्स बनाते जाओ, और इसी दौरान जो स्टीम है वो ठंडी होने लग जाएगी और वो स्टीम को आउटलेट से हम निकाल देंगे। ठीक है, तो सबसे पहले आपको ये बताना है कि जो स्टीम का इनलेट होता है वो जैकेट में होता है, और ये जो बीच में आपने रखी हुई है this one, this is kettle. Okay, तो बीच में हमने एक केटल रखनी है, उस केटल के अंदर हमने हमारा सॉल्यूशन रखना है। This is kettle, kettle के अंदर हमारा सॉल्यूशन, और यहां से जहां हम स्टीम डाल रहे हैं वो स्टीम हम जैकेट में डाल रहे हैं। ठीक है, अब यहां से आपको बता रखा है कंडेंसेट। कंडेंसेट का सिंपल सा मीनिंग होता है, यहाँ पर हम स्टीम डाल रहे हैं ना, तो स्टीम का मतलब वेपर, और वेपर जो है अगर ठंडी हो जाएगी, वेपर ठंडी क्यों होगी, क्योंकि वो इसको गर्म कर रही है, और इसी दौरान अगर वो ठंडी हो जाती है तो ये जो वेपर है वो ठंडा होने के बाद लिक्विड बनाती है। तो कंडेंसेट का मतलब होता है वेपर ठंडा होके लिक्विड बना रही है और वो रिलीज आउट हो रही है।
ठीक है, और जो भी प्रोडक्ट है वो हमें मिल जाएगा कंसंट्रेटेड प्रोडक्ट। जब यहाँ से लिक्विड जो है सारा वेपर बन के उड़ जाएगा तो हमें कंसंट्रेटेड प्रोडक्ट मिल जाएगा, प्योर प्रोडक्ट मिल जाएगा। तो इस तरह से ये काम करता है, जिसका नाम है steam jacketed kettle, जिसको हम कहते हैं एवापोरेटिंग पैन। एवापोरेटिंग पैन इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि यहाँ पर ये पैन रखा हुआ है, ठीक है, दिस इज द, तो इसको आप केटल बोल लीजिए, पैन बोल लीजिए। और जैकेट में आपको स्टीम को फ्लो करवाना है और जो स्टीम ठंडी हो जाती है वो कंडेंसेट होके निकल जाती है, मतलब लिक्विड बन के निकल जाती है। और स्टीम का आउटलेट यहाँ से भी दे रखा है। साथ ही साथ जैसे जैसे यहाँ पर हीट आएगी तो यहाँ का लिक्विड जो है वेपर बन के उड़ेगा और यहाँ पर जो है कंसंट्रेटेड फॉर्म मिलेगा हमें, मतलब प्योर फॉर्म मिलेगा। तो इस तरह से ये काम करता है steam jacketed kettle, जिसे हम कहते हैं एवापोरेटिंग पैन। और ये किस प्रिंसिपल पे बेस्ड है? ये एवापोरेशन के प्रिंसिपल पे बेस्ड है, क्योंकि हम पढ़ एवापोरेशन ही रहे हैं और यहाँ पर भाप बन रही है, एवापोरेट हो रही है, so that's why it is based on principle of evaporation. Okay, ठीक है, यहाँ तक क्लियर है आपको। तो नेक्स्ट आपको मैं बताता हूँ प्रिंसिपल के बाद इसकी कंस्ट्रक्शन और वर्किंग कैसे लिखनी है। जो आपका steam jacketed kettle है, अब हम देखने वाले हैं इसकी कंस्ट्रक्शन, फिर देखेंगे इसकी वर्किंग और फिर देखेंगे इसके एडवांटेज एंड डिसएडवांटेज। तो देखो मैं आपको समझाता हूं आपको कंस्ट्रक्शन कैसे लिखनी है। कंस्ट्रक्शन में सबसे पहले आपको बताना है कि हमारे पास एक स्टीम इनलेट पाइप है और एक स्टीम आउटलेट पाइप है और यहाँ पर एक जैकेट लगाया हुआ है जिसमें से स्टीम फ्लो होती है। एक केटल है या फिर आप बोल लीजिए पैन है जिसमें हमारा सॉल्यूशन रखा हुआ है। साथ ही साथ एक कंडेंसेट लगाया हुआ है ताकि जो भी लिक्विड ठंडा हो जाता है, जो भी वेपर ठंडी हो जाती है, वो लिक्विड फॉर्मेट में यहाँ से निकल जाए और फाइनली एक कंसंट्रेटेड प्रोडक्ट हमें ऑब्टेंड हो जाए। तो ये सारा कंस्ट्रक्शन आपको लिखना है देखकर। तो जैसा जैसा आपको डायग्राम में दिख रहा है वैसा ही आपको कंस्ट्रक्शन लिखना है कि यहाँ पर एक स्टीम इनलेट पाइप है, एक स्टीम आउटलेट पाइप है। स्टीम इनलेट से हम स्टीम को इन करते हैं, आउटलेट से आउटलेट करते हैं, निकालते हैं। यहाँ पर एक कंडेंसेट है जिसमें स्टीम अगर ठंडी हो जाती है तो वो लिक्विड फॉर्म में बाहर आ जाती है। यहाँ पर एक केटल लगी हुई है जिसमें हमने सॉल्यूशन रखा हुआ है और यहाँ पर एक जैकेट है और उसी जैकेट के अंदर हम स्टीम को इन करते हैं और स्टीम को आउट करते हैं। तो इस तरह से आपको पूरा कंस्ट्रक्शन लिखना है। अब इसकी देखते हैं वर्किंग। वर्किंग मैं आपको पहले ही बता चुका हूं, जैसे ही स्टीम अंदर आती है, यहाँ पर ये स्टीम इस सॉल्यूशन को हीट करती है। ये सॉल्यूशन हीट होने के बाद, इसके बॉइलिंग पॉइंट तक पहुंचने के बाद यहाँ से वेपर्स बनाना स्टार्ट करता है और यहाँ पर आपको कंसंट्रेटेड फॉर्म मिल जाती है, एक प्योर फॉर्म मिल जाती है।
और इसी दौरान स्टीम जब गर्म करता है तब वो ठंडा भी होता है, और अगर वो ठंडा होता है तो यहाँ पर एक कंडेंसेट लगा रखा है जिसमें वो लिक्विड फॉर्मेट में बाहर निकल जाता है। तो ये हो गया इसका प्रिंसिपल, कंस्ट्रक्शन, वर्किंग। अब देखेंगे इसके एडवांटेज, डिसएडवांटेज। तो एक बात बताइए, यहां से जब आप स्टीम इन और आउट कर रहे हैं तो शुरू में तो सॉल्यूशन बहुत सारा था, यहां तक था, पर धीरे धीरे क्या हुआ, वो सॉल्यूशन कम होता गया, कम होता गया, कम होता गया, क्योंकि भाप बनना स्टार्ट हो गई तो अंदर का सॉल्यूशन कम होता गया, तो सॉल्यूशन अब यहां तक आ गया। तो ये जो स्टीम इनलेट यहाँ की हो रही है और यहाँ की आउटलेट हो रही है, जो इतना पार्ट गर्म हो रहा है ये वेस्ट हो रहा है, क्योंकि हमारा प्रोडक्ट तो अब नीचे नीचे रह गया है। तो यहाँ पर क्या होता है, वेस्टेज भी होती है, जो हीट होती है उसकी वेस्टेज भी होती है कई बार। तो चलिए इसके एडवांटेज और डिसएडवांटेज मैं आपको पढ़ा देता हूँ। यहाँ पर आपको लिखे हुए हैं। सबसे पहला एडवांटेज लिखा है use for both small and large scale. हम इसे स्मॉल स्केल पे भी यूज कर सकते हैं, हम इसे लार्ज स्केल पे भी यूज कर सकते हैं। सेकंड आपको दे रखा है सिंपल कंस्ट्रक्शन, कंस्ट्रक्शन काफी सिंपल होती है। थर्ड दे रखा है easy in use, cleaning and maintenance. इसको साफ करने में ज्यादा प्रॉब्लम नहीं आती, इसकी मेंटेनेंस में ज्यादा प्रॉब्लम नहीं आती, और ये यूज करने में भी काफी इजी होता है। These are the advantages of steam jacketed kettle और we can say evaporating pan. Okay, now disadvantage. जैसा कि आप मैंने आपको कहा, मैंने आपको बताया था कि steam jacketed kettle में जब भी आप स्टीम को पास कराते हो तो वहां पर जो सॉल्यूशन था वो कम होता जाता है, क्योंकि वो एवापोरेट होता है, तो वहां की हीट का लॉस होता है। तो यहीं पे वो पॉइंट लिखा है heat economy is less. And second point यहाँ पे आपको लिखा है unsuitable for heat sensitive material. ऐसे मटेरियल जो कि हीट के कांटेक्ट में आने से खराब हो जाते हैं, उसके लिए steam jacketed kettle जो होता है वो अनसुटेबल होता है। अब steam jacketed kettle को स्टीम जैकेटेड कहते क्यों हैं? क्योंकि यहाँ पर जो जैकेट होती है उसमें स्टीम पास होती है, that's why it is known as steam jacketed kettle. And it is also known as evaporating pan, क्योंकि यहाँ पर रखा हुआ है पैन और यहाँ से हो रहा है evaporation, so this is known as evaporating pan. तो ये था आपका steam jacketed kettle. नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट आपको दे रखा है horizontal tube evaporator, और horizontal tube evaporator में आपको सिंपल सा सबसे पहले कंस्ट्रक्शन देखना है। तो कंस्ट्रक्शन में आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको स्टीम इनलेट दे रखी है और एक कंडेंसेट दे रखा है। कंडेंसेट किस लिए होता है, मैंने आपको पहले भी बताया कि कंडेंसेट का मतलब होता है जो भी हम स्टीम यहाँ पे डाल रहे हैं वो स्टीम जब यहाँ से पास होगी तो पास होने के दौरान वो स्टीम ठंडी भी होती है और ठंडी होके वो लिक्विड में निकल जाती है।
ठीक है, तो कंडेंसेट यहाँ पर दोनों तरफ लगे हुए हैं। तो सबसे पहले स्टीम आई, ये रेड जो लाइनिंग है इसमें स्टीम फ्लो हो रही है इस तरह से, और अंदर रखा हुआ है हमारा सॉल्यूशन। ये यहाँ पर जो मैं ब्लू कलर से बना रहा हूँ ये हमारा सॉल्यूशन रखा हुआ है। तो जैसे ही बीच में से स्टीम पास होती है तो ये सॉल्यूशन गर्म होने के बाद अपनी वेपर जो है रिलीज करना स्टार्ट कर देते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर वेपर्स बन जाता है और जो फाइनली वेपर बनने के बाद कंसंट्रेटेड फॉर्म बचता है उसको हम यहाँ से रिमूव कर लेते हैं। टैप लगा हुआ है यहाँ पर, टैप को ओपन करके कंसंट्रेटेड लिक्विड को बाहर निकाल देते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर ये कंडेंसेट के थ्रू जो स्टीम ठंडी हो जाती है वो निकल जाती है, जैसा कि आप देख सक रहे हैं। और यहाँ पर जो कंसंट्रेटेड फॉर्म बचता है लिक्विड का वो यहाँ से रिलीज आउट हो जाता है। So this is the horizontal tube evaporator. काफी इजी है, बस यहाँ पे आपने क्या करना है, हॉरिजॉन्टली अरेंज करना है। जो भी आपकी ट्यूब्स हैं इस तरह से जो पाइप लगा रखे हैं ये हॉरिजॉन्टल अरेंज कर रखे हैं। That's why it is known as horizontal tube evaporator. आपको ये रेड कलर से दिख रहे हैं, this is horizontal tubes. Okay, और यहाँ पर हम स्टीम पास करा रहे हैं और स्टीम पास होने की वजह से यहाँ से वेपर बनना स्टार्ट होगी और वेपर बनने के बाद जो कंसंट्रेटेड फॉर्म बचेगा लिक्विड का उसको हम अलग कर लेंगे। और वेपर बनाने के दौरान जो स्टीम हम दे रहे हैं वो स्टीम ठंडी भी होती है और ठंडी होके लिक्विड बन के वो कंडेंसेट से निकल जाती है। सभी को क्लियर है ये बात? तो इस तरह से ये काम करता है। ये इसका कंस्ट्रक्शन हो गया कि यहाँ पर स्टीम का इनलेट है, हॉरिजॉन्टल ट्यूब है, एक कंडेंसेट लगा है, एक टैप लगा है जिससे हम कंसंट्रेटेड लिक्विड निकाल लेते हैं, evaporator बॉडी है जहां पर एवापोरेशन होता है। ये कंस्ट्रक्शन हो गया। वर्किंग कैसे हो गई? स्टीम पास करा रहे हैं, स्टीम पास कराने के बाद यहाँ से एवापोरेशन हो रहा है, जो कंसंट्रेटेड फॉर्म बच रहा है वो नीचे आ रहा है और यहाँ पर स्टीम पास कराने के दौरान स्टीम ठंडी होके कंडेंसेट होके लिक्विड बन के रिलीज हो जाती है और इस तरह से हमें कंसंट्रेटेड प्रोडक्ट मिल जाता है, कंसंट्रेटेड लिक्विड प्रोडक्ट मिल जाता है। ठीक है, और यहाँ पर इसकी साइज लिखी हुई है कि ये जो इक्विपमेंट होता है आपका horizontal tube evaporator, इसकी जो विड्थ होती है, विड्थ का मतलब इसकी चौड़ाई, तो इसकी जो चौड़ाई होती है वो होती है 1.8 टू 2.4 मीटर और इसकी जो लंबाई होती है वो होती है 2.4 टू 3.6 मीटर। तो 2.4 से 3.6 लंबा और 1.8 से 2.4 मीटर चौड़ा वाइड ये होता है। तो सारा सब कुछ आपको इसी लैंग्वेज में मैंने लिखा हुआ है जो भी मैंने आपको समझाया, नहीं तो मेरे समझाने के बाद आप खुद ही लिख सकते हैं कि यहाँ पे वेपर्स बन के यहाँ से वेपर्स रिलीज हो जाती है, यहाँ पर कंसंट्रेटेड प्रोडक्ट बन जाता है, यहाँ पर स्टीम पास हो रही है। काफी इजी है।
यहाँ पर आपको इसके एडवांटेज डिसएडवांटेज भी दे रखे हैं। एडवांटेज देखते हैं सबसे पहला। तो सबसे पहला पॉइंट आपको लिखा है चीप होता है। सेकंड पॉइंट आपको लिखा है सुटेबल फॉर नॉन विस्कस। ऐसे लिक्विड जो कि विस्कोसिटी नहीं रखते, गाढ़ापन नहीं रखते, उनके लिए ये सुटेबल है horizontal tube evaporator. And next is easy to install and operate, लगाने में भी आसान है और चलाने में भी आसान है। तो these are the advantage of horizontal tube evaporator. Disadvantage में सबसे पहला आपको दे रखा है not suitable for viscous liquid और we can say unsuitable for viscous liquid. हमने एडवांटेज में देखा था कि ये सिर्फ और सिर्फ नॉन विस्कस के लिए होता है, तो आप इसमें विस्कस लिक्विड का यूज नहीं कर सकते। तो these are the disadvantage. Now second is heat sensitive material. जो मटेरियल हीट सेंसिटिव होते हैं उनके लिए भी आप इस evaporator का यूज नहीं कर सकते। जैसे कि आपको मैंने पैन evaporator पढ़ाया था, उसमें भी एक डिसएडवांटेज था, हीट सेंसिटिव मटेरियल का यूज नहीं कर सकते। फिर अभी हमने देखा हॉरिजॉन्टल, horizontal tube evaporator का भी यही डिसएडवांटेज है कि यहाँ पर भी हम हीट सेंसिटिव मटेरियल का यूज नहीं कर सकते। ऐसे मटेरियल जो कि हीट के कांटेक्ट में आने से खराब हो जाते हैं, चेंज कर लेते हैं अपने शेप एंड साइज को, तो उसे हम कहते हैं heat sensitive material. Now next is climbing film evaporator. यहाँ पर आप फिल्म कर लीजिएगा, climbing film evaporator also called rising film evaporator. अब इसे राइजिंग क्यों कहा गया वो हम देखेंगे। अब यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ से मैंने लिक्विड को इनलेट किया। लिक्विड को इनलेट किया मतलब यहाँ पे वो मेरा सॉल्यूशन है जिसको मुझे प्योर फॉर्म में बदलना है। और प्योर फॉर्म में हम कैसे बदलते हैं, मैंने आपको बताया था स्टार्टिंग में कि अगर आपको प्योर फॉर्म चाहिए तो आपको हीट करना पड़ेगा। जैसे मान लीजिए ये कंटेनर है और इसमें लिक्विड रखा हुआ है, तो इस लिक्विड को हम हीट करेंगे और हीट करने के बाद यहाँ से वेपर बनेगी और वेपर बनने के बाद यहाँ पर जो बचा हुआ सॉल्यूशन होगा वो प्योर फॉर्म का होगा। तो यहाँ पर मैंने लिक्विड ले लिया है और इसे मुझे हीट करना है। तो अब इसे हीट कैसे करें, तो यहाँ से हम क्या कराएँगे, आप यहाँ पे देखिए स्टीम का इनलेट कराएँगे। ये जो आपको लाइंस दिख रही है ये वर्टिकल, यहाँ पर स्टीम ही स्टीम होती है हर जगह, ठीक है। और स्टीम होने की वजह से क्या होता है, जो भी लिक्विड मैंने यहाँ पे डाला होता है, सपोज दिस इज लिक्विड, और यहाँ पर अंदर जो है स्टीम है, स्टीम मतलब गरम गरम, एक तरह से आप बोल सकते हो स्टीम का मतलब भाप होता है, गरम भाप, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होता है, ये लिक्विड जैसे ही स्टीम के कांटेक्ट में आता है ये इस तरह से वेपर होके ऊपर उड़ने लग जाता है।
लिक्विड की वेपर बनती है। लिक्विड की वेपर कब बन रही है? जब लिक्विड जो है इस स्टीम के कांटेक्ट में आ रहा है तो ये अपनी वेपर बनाकर ऊपर की तरफ बढ़ रहा है। ये देख सकते हैं आप, ये जो मैंने सर्कल बना रखे हैं छोटे छोटे, ये वेपर्स हैं। ये वेपर्स बन के ऊपर की तरफ आगे बढ़ रहे हैं। ऊपर की तरफ क्यों जा रहा है? क्योंकि जो हमने लिक्विड यहाँ पे डाला था, यहाँ पर स्टीम थी, तो इस स्टीम की वजह से ये लिक्विड के वेपर्स बने और इस तरह से सर्कल सर्कल होके वो ऊपर जाना शुरू हो गए। ठीक है, अब ऊपर हमने लगा रखा है डिफ्लेक्टर, और डिफ्लेक्टर का काम होता है कि ये लिक्विड और वेपर को सेपरेट कर दे। तो यहाँ तक क्लियर हो गया आपको। सबसे पहले हमने क्या कराया, सबसे पहले हमने लिक्विड को इनलेट कराया। जैसे ही यहाँ पे लिक्विड आया, यहाँ से हमने स्टीम को पास कराया, और स्टीम को पास कराने की वजह से यहाँ पे सभी जगह स्टीम हो गया। अब इस स्टीम की वजह से ये जो नीचे लिक्विड दे रखा था, ये लिक्विड अपना ड्रॉपलेट फॉर्म बनाकर भाप की तरह ऊपर जा रहा है, वेपर फॉर्मेशन हो गया और ये लिक्विड ऊपर जा रहा है। ऊपर हमने एक डिफ्लेक्टर लगा रखा है जो कि लिक्विड को और वेपर को सेपरेट कर देता है। यहाँ से स्टीम को इन कर रहे हैं और यहाँ से स्टीम को आउट कर रहे हैं, और स्टीम को आउट इसलिए कर रहे हैं क्योंकि स्टीम ठंडी भी हो जाती है। ठीक है, अब यहाँ पे क्या दे रखा है आपको, तो यहाँ पर आपको एक सेपरेटर दे रखा है जिसका नाम होता है साइक्लोन सेपरेटर। और ये साइक्लोन सेपरेटर क्या करता है, वेपर को रिलीज करा देता है और जो लिक्विड होता है उसको कंसंट्रेटेड फॉर्म में यहाँ पर ला देता है। तो काफी इजी है, एक बार आप देख लीजिए। सबसे पहले यहाँ पर लिक्विड डाली, यहाँ से स्टीम डाली, स्टीम की वजह से ये जो लिक्विड थी इस तरह से ड्रॉपलेट बनके ऊपर आना शुरू हुई, और जैसे ही ये ऊपर आई, यहाँ पर एक डिफ्लेक्टर लगा रखा है। ये डिफ्लेक्टर क्या करेगा, लिक्विड को और वेपर को सेपरेट करेगा। यहाँ पर हमने एक साइक्लोन सेपरेटर लगा रखा है। साइक्लोन सेपरेटर में क्या होता है, वेपर्स तो रिलीज हो जाती है और जो लिक्विड आया है वो लिक्विड प्योर फॉर्म में आया है, कंसंट्रेटेड फॉर्म में आया है, तो उसे हम कलेक्ट कर लेते हैं। काफी इजी है। तो हमारा सबसे पहला सवाल ये है कि यहाँ पर इसका नाम क्लाइंबिंग फिल्म या फिर एक और नाम दे रखा था राइजिंग फिल्म, वो क्यों दे रखा है, इसका नाम क्लाइंबिंग फिल्म क्यों रखा गया? तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो लिक्विड था वो लिक्विड स्टीम की वजह से एवापोरेट होके ऊपर जा रहा है, और ऊपर जा रहा है मतलब वो क्लाइंब कर रहा है, ठीक है, राइज हो रहा है, सनराइज होता है वैसे ही ये निकल के आ रहा है, ऊपर की तरफ जा रहा है। तो that's why it is known as climbing film evaporator और we can say it is rising film evaporator. Okay, construction वगैरह आप देख लीजिए, यहाँ पर लगा रखा है एक साइक्लोन सेपरेटर, वेपर अलग, लिक्विड कंसंट्रेटेड कंसंट्रेटेड फॉर्म में अलग, एक स्टीम इनलेट है, एक स्टीम आउटलेट है, एक डिफ्लेक्टर है जो कि सेपरेट करता है लिक्विड और किसको सेपरेट करता है, लिक्विड और वेपर्स को। यहाँ पर एक लिक्विड इनलेट आपको लगा रखा है जिससे आप लिक्विड डालो, उसका वेपर बनाओ, लिक्विड और वेपर को सेपरेट करो, वेपर को निकालो और कंसंट्रेटेड लिक्विड को पाओ।
चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है आपका forced circulation evaporator. अब यहाँ पे forced circulation evaporator से हमारा मतलब क्या है और इसका नाम forced circulation evaporator क्यों रखा वो देख लेते हैं। सबसे पहले आपको यहाँ पर एक पंप दे रखा है और पंप से क्या होता है, जो भी फीड आप करते हो, मेरा मतलब है कि जो भी सॉल्यूशन आप यहाँ से फीड से इनलेट करते हो, ये आपका फीड है, यहाँ से आपने इनलेट करना है, तो जो भी सॉल्यूशन आप इनलेट करते हो, जो भी लिक्विड आप इनलेट करते हो, ऐसा लिक्विड जो कि आपको प्योर फॉर्म में चाहिए या फिर आप बोल लीजिए कंसंट्रेटेड फॉर्म में चाहिए, आप यहाँ से इनलेट करो, उस लिक्विड को आप यहाँ से इनलेट करो जो लिक्विड आपको कंसंट्रेटेड फॉर्म में चाहिए, प्योर फॉर्म में चाहिए। तो जैसे ही आप इनलेट करोगे, यहाँ पर लगा हुआ है एक पंप और ये पंप क्या करेगा, उस लिक्विड को प्रेशर से ऊपर की तरफ भेजेगा। आप एरो से देख सकते हैं ये ऊपर की तरफ जा रहा है प्रेशर से, ठीक है। अब काफी सिंपल सा है, यहाँ पर आपने ये जो लगा रखे हैं इसमें स्टीम पास हो रही है और इन सब में स्टीम पास हो रही है, मतलब जैसे ही ये लिक्विड आगे बढ़ेगा, जैसे ही ये लिक्विड आगे बढ़ेगा तो इस स्टीम के ये कांटेक्ट में आएगा और अपनी वेपर बनाएगा। कुछ वेपर बना लेंगे, कुछ लिक्विड रह जाएँगे, समझ रहे हो आप। सबसे पहले आपने क्या करना है, इस फीड में से वो लिक्विड डालना है जो आपको प्योर फॉर्म में चाहिए, मतलब आपका सैंपल आपने डालना है। तो जैसे ही आपने सैंपल डाला, वो लिक्विड जो है पंप के थ्रू ऊपर की तरफ बढ़ा, ठीक है। मतलब यहाँ पर ये जो एरो कर रखे हैं ये लिक्विड के लिए कर रखे हैं जो कि प्रेशर से ऊपर जा रहे हैं, और यहाँ पर ये जो बीच में आपने बना रखे हैं इसमें स्टीम पास हो रही है, यहाँ पर स्टीम पास हो रही है इस तरह से, ठीक है। और अगर यहाँ से स्टीम पास हो रही है तो जो ये लिक्विड जा रहा है ये लिक्विड गर्म होके वेपर्स बनाना शुरू कर देगा इस तरह से, क्योंकि पंप से वो लिक्विड ऊपर गया, ऊपर जाने के बाद वहां पे जो ट्यूब्स लगी हुई है, पाइप्स लगे हुए हैं, उसमें स्टीम फ्लो हो रही है और स्टीम फ्लो होने की वजह से वो क्या करेगा, अपनी वेपर्स बनाना स्टार्ट कर देगा। और ऊपर लगा रखा है डिफ्लेक्टर, और डिफ्लेक्टर का काम आपको पता है, अभी मैंने आपको बताया, लिक्विड और वेपर को ये सेपरेट कर देता है। तो वेपर को अलग कर देगा और लिक्विड को अलग कर देगा। जो लिक्विड वापस वेपर बनने के लिए आना चाहेगा वो यहां से वापस नीचे आ जाता है, समझ रहे हो। जिसकी वेपर नहीं बनी ना वो यहां से वापस नीचे आ जाएगा और फिर ऐसे पंप चलता रहता है। तो यहाँ पे डिफ्लेक्टर का काम क्या होता है कि वो लिक्विड और वेपर को सेपरेट कर दे। फिर वही हमने एक साइक्लोन सेपरेटर लगा रखा है और साइक्लोन सेपरेटर से क्या होता है, वेपर तो अलग हो जाती है और जो लिक्विड होता है वो हम यहां से इसी रास्ते से ये देखो आपको प्रोडक्ट मिल गया, प्रोडक्ट, ठीक है। तो यहाँ पर ये गर्म करने से क्या फायदा है, यहाँ पर लगा रखे हैं हीटिंग ट्यूब्स जिसमें स्टीम पास हो रही है। देखो एक बार और मैं फाइनल समझा देता हूँ आपको, काफी सिंपल है। यहाँ पर जो फीड आपको दे रखा है वहां से आपको लिक्विड को इनलेट कराना है। जैसे ही आप लिक्विड को अंदर डालोगे पंप के थ्रू लिक्विड जो है ऊपर चला जाएगा और बीच में आपने लगा रखा है स्टीम के पाइप्स यहाँ पर, ठीक है, स्टीम ही स्टीम है यहाँ पर। और स्टीम होने की वजह से ये जो लिक्विड ऊपर जा रहा है ये ड्रॉपलेट में कन्वर्ट हो जाएगा छोटे छोटे इस तरह से, ठीक है। और यहाँ पर आ जाएगी ड्रॉपलेट, ड्रॉपलेट को हम बोलेंगे वेपर। तो ऊपर आपके पास क्या आ गया, वेपर एंड लिक्विड, कुछ लिक्विड भी आ गया, कुछ की वेपर्स बन गई। तो यहाँ पे डिफ्लेक्टर लगा रखा है और ये डिफ्लेक्टर क्या करता है, वेपर को और लिक्विड को अलग अलग कर देगा। समझ में आ गया। अब यहाँ पर जैसे ही वेपर अलग होगी तो वो साइक्लोन सेपरेटर में जाएगी और अगर यहाँ पे कोई लिक्विड बनता है तो वो नीचे आ जाएगा, नहीं तो वेपर तो रिलीज हो जाएगी। तो साइक्लोन सेपरेटर से जो लिक्विड आएगा वो यहाँ से रिटर्न पाइप के थ्रू यहाँ पर आया और यहाँ से आपने प्रोडक्ट ले लिया। तो ये काफी इजी है। आपने क्या करा, प्योर प्रोडक्ट मिल गया आपको, साइक्लोन सेपरेटर से सेपरेट हो गई, वेपर अलग हो गई और लिक्विड जो है अलग होके रिटर्न पाइप में आके यहाँ से प्रोडक्ट में मिल गया आपको। और ये रिटर्न पाइप इसलिए कह रहे हैं क्योंकि मैंने आपको बताया था डिफ्लेक्टर जो है वेपर और लिक्विड को अलग कर देता है, वेपर को आगे भेज देगा और जो लिक्विड है उसको वापस पंप के थ्रू ऊपर भेज देगा और ये चलता रहेगा जब तक आप अपना प्रोडक्ट रिसीव ना कर लो। आपको जिस फॉर्म में चाहिए आपको उस फॉर्म में मिल जाएगा, आपको जितना प्योर चाहिए आपको उतना मिल जाएगा। एक और बात, यहाँ पर जब लिक्विड हम डाल रहे हैं तो वो पंप के थ्रू ऊपर जा रहा है, ठीक है, मतलब उसका कॉन्टेक्ट जो है, कॉन्टेक्ट का मतलब मैं समझाता हूँ, यहाँ पर हीट है काफी ज्यादा, स्टीम है, तो जो लिक्विड हम डाल रहे हैं वो पंप के थ्रू ऊपर जा रहा है तो वो फटाफट ऊपर पहुंचेगा इस तरह से। तो स्टीम और लिक्विड का कॉन्टेक्ट यहाँ पे बहुत कम है, मतलब ऐसा नहीं है कि दोनों रुक जाएंगे। लिक्विड प्रेशर से ऊपर जा रहा है तो लिक्विड के पार्टिकल, लिक्विड के मॉलिक्यूल फटाफट ऊपर जाना चाहेंगे। तो यहाँ पर ऐसे लिक्विड भी आप यूज कर सकते हो जो कि हीट सेंसिटिव हो। हीट सेंसिटिव हो का मतलब क्या है कि जो हीट से खराब हो जाए वो भी आप यूज कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पर हीट के कॉन्टेक्ट में ज्यादा देर नहीं रुक रहा वो। जो लिक्विड आ रहा है फीड के थ्रू वो पंप के थ्रू होते हुए फटाफट ऊपर पहुंच जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर इसका कॉन्टेक्ट इस स्टीम से काफी कम देर तक रहता है, इसीलिए आप हीट सेंसिटिव वाले को भी यूज कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पर हीट का और लिक्विड का कॉन्टेक्ट काफी कम है। आप देख सकते हैं जैसे ही हम लिक्विड डाल रहे हैं वो पंप के थ्रू फटाफट ऊपर जा रहा है और स्टीम से उसका कॉन्टेक्ट बहुत ही कम है, तो इसलिए आप हीट सेंसिटिव मटेरियल को भी यहाँ पे यूज कर सकते हो। So these are the construction and working. I hope आपको क्लियर हुआ होगा forced circulation evaporator.
Now next and the final is multiple effect evaporator. और नाम से पता लग रहा multiple, मतलब यहाँ पे हमने क्या करना है, multiple डायग्राम बनाने हैं इस तरह से। This is multiple effect evaporator. देख लीजिए ऐसे अच्छे से। अब यहाँ पर आपने फीड डालना है। फीड का मतलब वो सॉल्यूशन जो आपको कंसंट्रेटेड फॉर्म में चाहिए, प्योर फॉर्म में चाहिए, आपने वो यहाँ पे डाल देना है। डाल दिया आपने, ठीक है। और यहाँ से आपने स्टीम पास करा देनी है। आपने यहाँ पे स्टीम पास करा दी, ये रेड कलर से मैंने स्टीम बता दी। अब जैसे ही आप स्टीम को पास कराओगे, इस सॉल्यूशन में से वेपर्स बनना स्टार्ट होगी। इस तरह से वेपर्स बनेगी और ये वेपर होती हुई दूसरे में जाएगी। समझ रहे हो? वेपर हमेशा गरम गरम बनती है। आप कभी भी पानी गर्म करोगे तो उसकी जो भाप निकलती है वो काफी गर्म निकलती है, क्योंकि वाटर का बॉइलिंग पॉइंट 100 डिग्री सेल्सियस होता है और उसके बाद वेपर्स बनना स्टार्ट होती है। तो जो भाप होती है ना वो काफी गरम गरम निकलती है। तो हुआ क्या, यहाँ पर आपका सॉल्यूशन था और यहाँ पर आपने हीट कर दिया, तो इस सॉल्यूशन में से वेपर बनना स्टार्ट हो गई, क्योंकि हीट करा है। अगर आपने यहाँ पे हीट करा है, स्टीम को पास कराया है, तो जो सॉल्यूशन था उसकी वेपर बनना स्टार्ट होगी और वो वेपर आगे जाकर दूसरे में स्टीम का काम करेगी। ध्यान से समझना, एक बार ही हमने स्टीम का यूज लिया है। स्टीम क्या है, एक तरह से गरम गरम भाप बोल सकते हो आप, जो कि हमने यूज लिया है ताकि जो हमारा सॉल्यूशन है नीचे वो गर्म हो सके और उसकी वेपर्स बन सके। तो यहाँ पर उसकी वेपर्स बना दी और ये जो वेपर बनी है इन्हीं का यूज हम सेकंड वाले इक्विपमेंट में ले रहे हैं। सेकंड वाले इक्विपमेंट में हम इन वेपर्स को एज ए स्टीम काम लेंगे, क्योंकि स्टीम क्या है, गर्मा गर्म भाप बोल सकते हो आप एक तरह से स्टीम को। तो ये स्टीम एक बार यूज लेनी है, उसके बाद आगे जो है वेपर्स यूज लेंगे। एक बार और समझ लो, देखो यहाँ पर आपने फीड से क्या डाला, आपका सॉल्यूशन डाला जो कि आपको कंसंट्रेटेड फॉर्म में चाहिए, प्योर फॉर्म में चाहिए। उसके बाद आपने क्या कराया, उसमें स्टीम पास कराया। यहाँ पर ये रेड कलर से स्टीम पास कराया। अब इसकी बदौलत क्या हुआ, जैसे ये सॉल्यूशन, ये फीड जो है धीरे धीरे गर्म हुआ, यहाँ पे वेपर बनना स्टार्ट हुई और ये वेपर सेकंड वाले इक्विपमेंट में, सेकंड वाली मशीन में ये वेपर एज ए स्टीम का काम करेंगे। तो यहाँ पर ये जो है स्टीम का काम करेंगे इस तरह से, ये रेड कलर से मैंने बता दिया, ये स्टीम का काम करेंगे। और यहाँ जो प्रोडक्ट मिला है, यहाँ जो प्रोडक्ट मिलेगा आपको, ये जो कंडेंसेट आपको मिलेगा, इसको आप इधर डाल सकते हो और प्योर करने के लिए।
समझ रहे हो आप? सबसे पहले आपने क्या करा, फीड का इनलेट करा, फिर यहाँ से स्टीम पास कराई, फिर फीड में से वेपर निकली और ये प्योर फॉर्म बच गया। तो ये जो प्योर फॉर्म है इसको आप आगे भी डाल सकते हो ताकि और प्योर निकल जाए। और यहाँ पर एक बार आपने स्टीम पास कराई, फिर वेपर बनी और ये वेपर ही स्टीम का काम करेगी आगे जाके। और यहाँ पे जो भी सॉल्यूशन है उस सॉल्यूशन में से ये भाप निकालेगी और भाप निकाल के फिर ये वेपर बनेगी और ये वेपर आगे जाके फिर स्टीम का काम करेगी। तो इस तरह से स्टीम का काम चलता रहता है। एक बार स्टीम डालो, उसके बाद वेपर जो बनेगी वो ही स्टीम का काम करेगी नेक्स्ट में, फिर जो वेपर बनेगी वो स्टीम का काम करेगी नेक्स्ट में। और एक बार कंडेंसेट निकालो, ये जो कंडेंसेट है, ये जो प्रोडक्ट है, ये प्योर फॉर्म में हमारे पास मिला क्योंकि यहाँ की वेपर बन चुकी है। इसको आप वापस यहाँ डाल सकते हो, फिर यहाँ से जो निकलेगा उसको आप वापस यहाँ पे डाल सकते हो। तो फाइनली आपके पास एक थिक लिक्विड, लिक्विड का मतलब होता है लिक्विड, थिक लिक्विड मिलेगा जिसमें आपको प्यूरिटी मिलेगी। तो इस तरह से यहाँ पे आपने क्या करा, सिर्फ एक ही बार स्टीम का यूज करके, एक ही बार स्टीम का यूज करके आपने क्या करा, फाइनल प्रोडक्ट बहुत ही कंसंट्रेटेड फॉर्म में निकाला, बहुत ही प्योर फॉर्म में निकाला। अब यहाँ की वेपर तो यहाँ के स्टीम के काम में आ गई, पर जो यहाँ की वेपर्स बनेगी वो कहाँ जाएगी? आप चाहो तो आगे एक और भी लगा सकते हो, ये चलता है, ये एन नंबर है, आप चाहे कितने ही लगा लो, आपको जितना कंसंट्रेटेड प्रोडक्ट चाहिए उतने आप evaporator लाइन से लगा सकते हो। That's why it is known as multiple film evaporator. ठीक है, तो यहाँ पर हमने तीन ही लगाए हैं। उसके बाद यहाँ पे भाप जो निकलेगी उस भाप को हम साइक्लोन सेपरेटर से पास कराएँगे। और साइक्लोन सेपरेटर का काम आप जानते हो, यहाँ पर आपने देखा है जो साइक्लोन सेपरेटर होता है वो वेपर्स को अलग कर देता है इस तरह से और लिक्विड को अलग कर देता है, और यहाँ पर आपको प्योर फॉर्म मिलता रहता है, मिलता रहता है। तो इस तरह से आप multiple effect evaporator में क्या कर सकते हो, तीन तीन आपने यहाँ पर सेम लगा दी है, ठीक है, एवापोरेटर्स, और यहाँ पर एक बार स्टीम डाली, जो वेपर बनी उसी को दूसरी स्टीम में काम लिया, जो वेपर बनी उसको दूसरी स्टीम में काम लिया, जो वेपर बना वहाँ से आपने साइक्लोन सेपरेटर से लिक्विड निकाल लिया, या फिर यहाँ पर भी जो आपका सॉल्यूशन बचा वो भी एक तरह से प्योर फॉर्म है, कंसंट्रेटेड फॉर्म है। ठीक है, अब यहाँ पे आपको सिलेबस में एक चीज और दे रखी है जिसका नाम है, वेट ए मिनट मैं आपको बता देता हूँ, एक टॉपिक और है, economy of multiple effect evaporator. Economy का सीधा सा मतलब होता है सस्ता, जितना सस्ता उतना अच्छा। अच्छा, हम इसे इकोनॉमिकल क्यों कह रहे हैं? जो हमने अभी पढ़ा multiple effect evaporator, जिसमें हमने दो तीन मशीन लगा रखी थी लाइन से ज्वाइन करके, उसे हम इकोनॉमिकल क्यों कह रहे हैं, सस्ती क्यों कह रहे हैं? ये इकोनॉमिकल इसलिए है क्योंकि यहाँ पर आपने एक ही बार स्टीम का यूज किया है।
एक ही बार स्टीम का यूज करके आपने बार बार प्रोडक्ट जो है प्योर फॉर्म में मिला है आपको। आप देख सकते हैं यहाँ पर इस डायग्राम में स्टीम का यूज एक ही बार हुआ है, फिर तो वेपर जो है स्टीम का काम कर रही थी, फिर वेपर स्टीम का काम कर रही थी, मतलब डालना तो हमें एक ही बार पड़ा है स्टीम को, और हमें मोर प्योर प्रोडक्ट मिलता है यहाँ से। तो इकोनॉमी का सीधा सा मतलब है हमें क्वांटिटी ऑफ वेपर प्रोड्यूस्ड अच्छी हो, मतलब जो वेपर बने वो ज्यादा ज्यादा बने, क्योंकि ज्यादा ज्यादा वेपर बनेगा। एक बात बताइए, यह कोई सॉल्यूशन है, यहाँ पर सॉल्यूशन रखा हुआ है, यहाँ से हीट कर दिया, जितना ज्यादा वेपर बनेगा, जितना ज्यादा वेपर बनेगा उतना ही जो प्रोडक्ट है वो प्योर फॉर्म में मिलेगा। ठीक है, तो यहाँ पे आपको लिखा हुआ है it does not required any extra heat for boiling as preheated liquid is used. यहाँ पे कोई एक्स्ट्रा हीट की रिक्वायरमेंट नहीं होती। ठीक है, there is no loss of heat, यहाँ पर हीट का लॉस भी नहीं होता। होगा क्यों, हो ही नहीं सकता हीट का लॉस तो, क्योंकि जैसे ही वेपर बन रही थी वो वेपर हमने आगे वाले में काम ले ली, फिर वेपर बनी हमने आगे वाले में काम ले ली, तो हीट का लॉस भी नहीं हो रहा। ठीक है, तो मतलब फायदे बताने हैं इसके, काफी फायदे हैं। और अगर हम, जैसा कि मैंने आपको कहा, मैंने आपको तीन मशीन लगा रखी है, अगर आप एक और लगा दोगे तो फिर आपको और प्रोडक्ट प्योर मिलेगा, और आपको देना तो स्टीम एक ही बार है ना। तो यहाँ पे आपको वही बता रखा है कि एन नंबर ऑफ evaporator आप यूज ले सकते हो। तो देखो नाम ही तो वही है, multiple effect evaporator, मतलब आप एक से ज्यादा multiple, जैसे मैंने आपको तीन बताए, आप चाहें तो चार पांच ऐड कर सकते हैं। इस तरह से अगर चार पांच मशीन आप ऐड कर देंगे और एक की वेपर दूसरे में काम लेंगे, दूसरे की वेपर तीसरे में काम लेंगे, इस तरह से वेपर्स का यूज करेंगे तो एट द एंड आपको more concentrated more pure form obtained होगी। ठीक है, तो यहाँ पर आपको यही बेनिफिट्स दे रखे हैं। इकोनॉमी यही है कि हमें क्या फायदा है, हमें यही फायदा है इससे कि आप यहाँ पर बहुत अच्छा, बहुत कंसंट्रेटेड, बहुत प्योर फॉर्म ले सकते हो प्रोडक्ट का। साथ ही साथ यहाँ पर एक बार ही स्टीम डालनी होती है और स्टीम डालने के बाद जो वेपर्स बनती है वो आगे जाके स्टीम का काम करती है, फिर जो वेपर बनती है वो आगे जाके स्टीम का काम करती है। और यहाँ पर कम स्टीम में आपको अच्छा रिजल्ट मिल रहा है और यहाँ पर वेपर प्रेशर भी अच्छा मिल रहा है। That's why it is economical. तो ये था आज का आपका लेक्चर जिसमें हमने देखा multiple effect evaporator. उससे पहले हमने देखा है forced circulation evaporator, उससे पहले हमने देखा है climbing film evaporator जिसको हम कहते हैं राइजिंग फिल्म evaporator, उससे पहले हमने देखा है horizontal tube evaporator, और इससे पहले हमने देखा है steam jacketed kettle और we can say evaporating pan. तो ये सारा आपको मैंने क्लियर कर दिया है। आपको यहाँ पर मेनली ध्यान रखना है प्रिंसिपल, कंस्ट्रक्शन, वर्किंग, एडवांटेज, डिसएडवांटेज, यही सब आपको लिखना है और डायग्राम अच्छे से बनाना, क्योंकि अगर फाइव मार्क्स का क्वेश्चन आता है तो टू से टू एंड हाफ मार्क्स तो आपको डायग्राम के ही मिल जाएंगे। तो डायग्राम को अच्छे से प्रिपेयर कर लेना। आई होप आपको लेक्चर क्लियर हुआ होगा। आज आपका एवापोरेशन एंड हो चुका है और नेक्स्ट लेक्चर में हम डिस्टिलेशन स्टार्ट करेंगे, फिर यूनिट टू को भी खत्म करेंगे। अगर आपको और लेक्चर देखने हैं तो प्लेलिस्ट आपको यहाँ पे दिख रही होगी और सब्सक्राइब करें और लेक्चर्स के लिए। टेलीग्राम से जरूर जुड़ जाना, क्योंकि टेलीग्राम पे आपको सारी अपडेट मिलती है। टेलीग्राम की लिंक डिस्क्रिप्शन में है। Have a nice day, thank you.